जै शनी रेव, प्रिय भक्त गणों, मैं गुरु रज़की शिर्शी, शनी पीछ मंदिर, इस्ट पटेल नगर, नई दिल्ली से, आज कोने आप सभी इसमझ प्रस्तुत हुआ हूँ, आपका अपना देहनिक राशी फल देकर, क्या कहते आस्मान में इस्थित, द्रह गोचर, आपके लिए, तो आएए सबसे पहले प्राहरम करते हैं, आज के द्रह गोचरों के साथ, द्रह गोचर फिर से बताना चाहूँगा, जिन लोगों ने अभी तक मेरा प्रोग्राम नहीं देखा है, द्रह गोचर मतलब आस्मान में जो सूरी, चंद्र, मंग्र, बुन्द, ब् ग्रह हैं, वो किस-किस राशी में ब्रहमन कर रहा है, यानि आपकी राशी में कौन सा ग्रह में ब्रहमन कर रहा है, तो मेरी राशी में कौन सा ग्रह ब्रहमन कर रहा है, उस इस्थिती को हम ग्रह गोचर गयाते हैं, तो यहां पर मैं एक बात और आपको बताना चाहूँगा कि आस्मान में जो इसनिक धया हो चाहरे हूँ वो और आपके जनमकंडली के जो ग्रहे हैं यह नहीं के अंशाण आपको फन मिलता है कि दह्मों के कॉंभीनेशन से फल मिलता है अगर आपकी जनम कुंडली में गरें खराब हैं और आस्मान में बहुत ज्यादा अच्छे हैं तो आपको दो यंदर जेगा मतलब हलका सा फल खराब थोगा अच्छा गरें होने के बाद जो भी आपको भारी फल नहीं मिलेगा अगर आपकी जनम कुंडली में नॉर्मल ग्रह है और आस्मान में अच्छे ग्रह है तो आपको ज्यादा फल मिलेगा तो आईए सबसे पहले प्रार्म करते हैं ग्रहे पुचर की स्थिती को यहाँ भगवान भासकर सूजदेव अपनी उच्छ राशी यानि मेश राशी के अंदर विराजमान है और वहीं पर उनके भी मित्र और मंगल देखता के भी मित्र बुद्ध देखता सूजदेवता के साथ ही विश राशी मेश राशी मेश राशी मेश राश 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 मेश में विराजमान हैं, अपने धर का जो घ्र होता है वो बली होता है, बर्वान माना जाता है, यहां पर ही मंगल देवता उच्छ के होकर, यानि अपने मित्र के घर, यानि सनी देग जी के घर में उच्छ के होकर बैठे हुए हैं, यानि वो भी मकर राशी में ही विराजमान हैं और यहीं पर ब्रस्पती देवता नेच के होकर शनी बेब जी के घर में हो यानि मकर राश्ची में ही गरार माँ है तो यह है आज के गोचर की इस्तिती यहां मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आप लोगों के बार-बार निवेदर करने के बाद कि आपके बहुत सारी कि हमें फ्री में बताईए हम पैसा देने में असमार्थ हैं तो हमने एक मुबाइल अप लॉंच की जिसकी जो लिंक है गोगल प्ले स्टोर के लिए जूसका लिंक है वो इस वीडियो की दिस्क्रिप्शन में आ रहा है आप वहां जाकर स्वामी प्रेंशरी से अपनी व्यवस्ताने आप लोगों के लिए बनाई हुई है तो आप बिना किसे जी जब के स्वामी प्रेंस रिशी के लिंक पर जाकर उस मुबाइल आपको गूगल प्ले स्टोर पर से डाउन्डूड कर दीजिए उसके बस साथ जब आप उसे प्रेंड को पोलेंगे तो स्वामी प् भीज देंगे चलिए प्रारम करते हैं आज के पंचांग से आज विक्रम समद्द 2017 पांच मई 2020 तिरियोद वशीत जिची है व्यसाक मास के शुकल पर श्मी मंगलवार का दिन है आसमान में भज्र नामक योग है और हस्त नामक नच्छत्र का उदे हुआ है आज जो आप लो लोगों के शुब महूरत है जिसे हम अब जीत महूरत के नाम से जानते हैं वो 11 बजकर 14 मिनट से लेकर 12 बजकर 42 मिनट तक रहने वाला है जबकि जो राहु काल है जिसे हम अशुब काल कहते हैं जिसमें हम कोई शुब कारी नहीं करते हैं वो 3 बजकर 38 मिनट से लेकर 5 बजक के बहुत सारे सालों से दुनिया के 133 देशों में एस्ट्रोलोजी का कार्य करना है। पूरी दुनिया से बहुत सारे लोग especially मुझसे मिलने आते हैं या मिलों का इंट्रेवू लेने आते हैं या मुझसे एस्टोलोजी सीखने आते हैं उसी की वज़े से आज आज आपने यूट्यूब पर मुझको 14,80,000 से जादा लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है आपने किया है सब्सक्राइब नहीं किया तो अब देर क्यों करते हैं सब्सक्राइब का बटन दबाएए बेल के आइकन को दबाएए अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक अवस्च कीजिएगा और अगर पसंद आया तो आपको इस वीडियो को फाइडा आपके दोस्तों और इस्तिदारों को भी अवस्च मिलना चलिए तो उसके साथ शेयर भी करतीज़े और अगर आप मुझे कोई राय देना चाते हैं इस वीडियो के बारे में तो फिल कमेंट्स को भी करते हैं आप मुझे कमेंट्स करिए मैं आपके कमेंट्स को ध्यान पूर वक इस्टड़ी करता हूँ और उसके अकॉर्डिन भी आपको रैपलाई भी करता हूँ तो चलिए प्रारम करते हैं आज के राशीफल के साथ बात करते हैं व्रश राशी वाले व्यक्तियों विबारे में द्रश राशी वाले व्यक्तियों आपको मानसिक बाल बहुत बड़ा चड़ा है इतनी परिशानियों को भी आप सहतने के बाद भी अपने मानसिक बलको आप इस्तिरत पाएंगे ये आपके लिए खुशकवरी हो सकती है निश्चे दुश्यों से भाई बहनों के साथ थोड़ी उलजने थोड़ी परिशानिया जिसकी वैसे आपको नुक्सान भी हो सकता है साथधानी बरतें भाई बहनों के साथ अगर बात करें तो भाई बहनों के साथ आपके जो संबंद है वो निश्चित उसे आपको पढ़ाई लिखाई में मदद कर सकते हैं तो उन संब्धों का फाइदा उठाकर आप अपने केरियर को अच्छी शेव देने की तरशा में आगे कारी करें माता के साथ आपके संब्धों में अडचन आ रही है और या माता की पज़ी बज़े से आपको काफी खर्चा करना पर सकता है सतर करें माता का शिवाद लें माता से शड़ाईश पर्ष करें निश्चिति आपको फाइदा होगा बात करते हैं इस्टूडेंट की जैसा की इस्टूडेंट है उनका मन समय चंचल बना हुआ है तो अपने मन को इस्थिर बनाने के लिए और पढ़ाई लिखाई में फोकस करने के लिए वो जो कि आप नहीं कर रहा है मैं बात करूँ अगर श्यासी वालों की तो ऐसे इस्ट लिखने में दिमेधी में करके लगने लगेगा वो भी व्यदिक एस्टूलोजी के बहुत छोटे से उपाई जो आपने साल में एक बार करना या करवाना है इसके लिए हम आपको गारंटी भी देते हैं अगर आपको चाहिए तो हम आपको लिखके गारंटी दे सकते हैं कि ऐसा ही हो और हम बात करते हैं उन्हीं यूग की यूगतियों की जो बार-बार सरकारी नौप्री के अग्जांस में बैठते हैं मगर सफल नहीं हो पाते हैं तो ऐसे सभी यूगतियों और उनके माबाप से कहना चाहेंगे आप एक पर अपकी जनमकुली तो दिखवाएए पर पता तो चले आपकी जनमकुली में सरकारी नौप्री का यूग है भी यह नहीं या वैसे ही आप हवा में लट गोहा रहें और अगर योग नहीं है तो भी घमराने की बात नहीं हम आपको दूसरी डायरेक्शन में जहां पर आपका योग हुन है उस डायरेक्शन में आपको मोटिवेट करेंगे मजबूत करते हैं और जिन लोगों की जनम कुंद्री में योग है मगर कब जोल है तो उनके उस सरकारी नौकरी वाली योग को बेहत मजबूती प्रदान करने लिए छोटे-छोटे वैदिक एस्टोलोजी के उपायत हैं और जिन लोगों की जनम कुंद्री में इस्ट्रॉंग योग बना हुआ है वही हमारे पास काहिको आओ वे सरकारी नौकरी की लाइन में लगो जाके हमारे पास आने की आपको जुरूते ही हैं सरकारी नौकरी में मगर हम बात करें उन लोगों की उन माता पिताओं की जिनकी संतान उनकी बिज्जती करती है उनका अपमान करती है ऐसे सभी माता-पिताओं से कहना चाहेंगे, चाहें आपकी संतान की उमर 15 साल है या 55 साल, इस पास से कोई फरत में पड़ता, आप हमारे बताए हुए वैदिक एस्टिलोजी के छोटे से उपायव को साल में एक या दो बार करें, निश्चित रूप से धीमे-धीमे करके आपके और आपके संतान के मद्दि उन्हें प्रेम के मजबूत बंदन बनने प्रारम्ब हो जाएंगे और आप रोजाना के इस अपमान और बिज्जती से मुक्ती पासे तो इस सब के लिए आपने स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं, आप सभी लोगों ने जिनको इन व्यदिक एस्त्रोलोजी के उपायों की जबूत मैसूस हो रहे हैं, वो एक एक एपॉनिमेंट बुक कराएं, चाहे पर्सनली मिलने के लिए, चाहे वाटसेप उडियो कॉल के लिए, चाहे फोन कॉल के लिए, या फिर वो इमेल कर सकते हैं और अपनी जनमकुंद्री और जिनके पास जनमकुंद्री नहीं अपना चेहरा दिखाकर इन व्यदिक उपायों को छोटे छोटे व्यदिक उपायों को प्रात्त करके अपनी जीवन को खुशियों से भरपूर बना सकते हैं प्रात्त कर सकते हैं अपने लिए आव जा ड्रात्त्तों ग्रात्तत कर सकते हैं जो बात करते हैं उन विर्थियों की जो संतान से विजिन है यहने संतान की प्रॉलम में रुकी है डॉक्टरों के चक्र लगा लगा कर ठक चुके हैं कही सालों से यहां बार-बार मिसकेरिश होता है मगर किसी भी बात के लिए डॉक्टरों के पास कोई हल नहीं निकल पा रहा है तो आप लोगों को समझ लेना चाहिए अब आप लोगों को दवास से जादा दौाओं की जरूरत है और इन दौाओं को प्राप्त करने के लिए आप जो इस्क्रीन पर हमारे नंबर आ रहे हैं उन पर एक एपटमेंट बुक करिए वीडियो कॉल के लिए परस्नली मिलने के लिए फोन कॉल के लिए या आप इमेल के द्वारा भी हमसे संपर कर सकते हैं और अपनी जर्मकूली अपना चहरा या अपनी परिशानी बता कर इन समस्याओं के लिए ऐसा प्रामश्पराप्त कर सकते हैं जिससे शीग तर शीग आपके घर में संतान की प्राप्ती होना संभव हो सके सकते लास्त्रे क्षफें, और अरचन हैं दूरो चुका हैं चोस में बाधा बन रही हैं बात करके हैं जीवन साथी के साथ आपके संब्दों भी तो जीवन साथी के साथ संब्द्ध Sword आपको बहुत ज्यादा रोमांटिक बना रहे हैं और आप उसको enjoy कर पा रहे हैं, भाग के आपका साथ दे रहा है, full to full, भाग के साथ आड़ो बढ़ने का भ्रकूर प्रयास करिए, किन्तो कोई accident से समाचार या accident के होने की संभादना आसपास नजल आ रहे हैं, तो आपका साथ धान रहे हैं, अत्यल्द आवशक है, बात करते है कारिष्टर के हालाद में भी आपको support प्रदान कर रहे हैं, तो आवंदनी के हालाद थोड़े 19-20 होते हुए, खर्चे ज़्यादा होते हुए मैजर आ रहे हैं, तो आपको साथधान और सतर्क रहने की जगवत हैं, और अंत में हम बात कर रहे हैं, उन यूवक यूटियों क जो विरश राशी के हैं और प्रेम संबंदे में बहुत ज़्यादा अरचन महसूस कर रहे हैं, चाहें आपसी जगवरों की वज़े से, चाहें उनके बीच में कोई तीसरा घुस्किया है, इस वज़े से, चाहें उनका जो साथी है, उनको अब छोड़ना चाहता है, इस हो पार हैं इस वज़े से, तो ऐसी किसी भी परिशानी से जूज रहे हैं, किसी भी राशी के युवक युवतियां, जो अपने प्रेम संबंदों के लिए कर परिशान हैं, इस स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं इस समय, उन पर एक वीडियो कॉल, फोन कॉल, या परस्णली मिलने का टाइम बुक कराएं, या आप इमेल भी कर सकते हैं, और अपनी जनम कुली, अपना चहरा, और अपनी परिशानियों को बताते हुए, वैदिक एस्टोलोजी के छोटे छोटे में उपाएं, जिसमें आपको कोई भकरों की बली नहीं देनी हैं, कोई मुर्गों की ब महान प्रपंचना में नहीं फसना है, आपनी बहुत साधान सी वैदिक उपायों के माध्यों से, अपनी प्रेम संबंदों को पुने मजबूत बनाना है, और उनको शादी की तरफ ले जाकर अपनी जीवने खुशियों को नया आयां प्रदान करना है, और अन्त में आप इल आज के लिए बस इतना ही शीगरी पुने मुलाकत होगी, आपके नए गरे बुचर के साथ तब तक के लिए आगया दीजिए, जै शंडे